दोस्तों सत श्री अकाल, नमस्कार, सलाम। दोस्तों अगर हमें लीगल एंट्री करके हम पुर्तगाल आ रहे हैं तो क्या हम कोई एक्सेप्शनल केस बन जाते हैं कि हमारा काम जो है वो आठ से बारह महीनों के अंदर ही हो जाएगा, हमें फिंगर्स हो जाएंगे फाइल लॉक करवाने के बाद और हम हमें दो साल ढाई साल नहीं लगेंगे जो आज इस टाइम लग रहे हैं। तो आज हम इसके बारे में जानेंगे दोस्तों। तो दोस्तों इससे पहले कि आज की वीडियो स्टार्ट करें, जैसा कि आप सब लोग जानते ही हैं कि हमारा एक पुर्तगाल का ग्रुप है फेसबुक के ऊपर, अगर हो सके ज़रूर ज्वाइन करें दोस्तों। मैं अक्सर उसके अंदर जॉब्स को पोस्ट करता रहता हूँ और अगर आप लोगों के पास रहने के लिए कोई जगह आप किसी को ढूंढ रहे हैं तो ज़रूर उस पर आप पोस्ट करिए। अगर आप किसी को जॉब दिलवा सकते हैं वो भी ज़रूर पोस्ट करिए दोस्तों, एक दूसरे की मदद हो सके। और इसके अलावा हमारा एक फेसबुक का पेज भी है EU Immigration करके, यूरोप के अंदर कौन सी कंट्री के अंदर पॉसिबिलिटी है आप लीगली ट्रैवल कर सकते हैं, उसकी इन्फॉर्मेशन मैं उस पेज में शेयर करता हूँ। और दोस्तों अगर आप लोग मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं, मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप लोग फेसबुक मैसेंजर के थ्रू मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम के थ्रू मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, ताकि आप लोगों को कोई मुश्किल ना आए। और दोस्तों लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको फेसबुक का मिल जाएगा, इंस्टाग्राम का आपको बार कोड भी शो हो रहा होगा, आप उसे स्कैन करेंगे अपने अकाउंट से तो आप वो मेरे अकाउंट तक पहुंच जाएंगे। अगर आप नहीं स्कैन कर सकते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका अकाउंट का लिंक भी मिल जाएगा। और दोस्तों अगर हम ईमेल आपकी अपडेट की बात करें तो इस समय 21 या 22 अगस्त वालों को मेरे ख्याल फर्स्ट ईमेल रिसीव हो रही है। और दोस्तों जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं कि ये ज़रूरी नहीं कि जिन लोगों की 21 को फाइल लॉक हुई है उन सभी को सेम डे ईमेल आएगी, ऐसा नहीं होता है दोस्तों। कुछ को पहले आ जाती है, कुछ को बाद में आती है, वो डिपेंड करता है इमिग्रेशन ऑफिसर के ऊपर कि वो कौन सी फाइल पहले क्लियर कर रहा है। तो डरने की बिल्कुल बात नहीं है। वो अगर आपको अभी तक नहीं रिसीव हुई है तो आपको जल्दी रिसीव हो जाएगी। आप अपनी जो सपा की रजिस्टर्ड ईमेल है वो चेक करते रहिए। और दोस्तों जैसा कि मैं हमेशा आप लोगों से कहता हूँ कि अपडेटेड रहा करिए दोस्तों। जब भी आप लोगों ने पोर्टल ओपन करना है या ईमेल चेक करनी है, लैपटॉप या पीसी का इस्तेमाल किया करिए। फ़ोन के अंदर कई बार कोई दिक्कत होने की वजह से वो ओपन नहीं होता है, तो लैपटॉप और पीसी ही यूज़ किया करें। और जैसा कि दोस्तों अब 10 दिन का जो पहले टाइम पीरियड दिया करती थी सेफ की, 10 दिन के अंदर अंदर आपने ईमेल उठानी है, अपॉइंटमेंट जो है उठानी है, अब ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप मिस कर देते हैं, 10 दिन के अंदर नहीं उठा पाते हैं, तो आप लोगों को 10 उसके बाद सेकंड चांस दिया जाता है। आपने सिर्फ अपनी रजिस्टर्ड ईमेल से सेफ को कांटेक्ट करना है।
तो दोस्तों, आज की वीडियो भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि जैसा कि मैंने पहले भी अपनी वीडियोस के अंदर ये बात कही थी कि जब लोग मुझे कांटेक्ट करते हैं तो उनकी बातों से ऐसा लगता है कि शायद उन्हें कुछ इस तरह की इंफॉर्मेशन दी जा रही है या उन्हें लगता है कि अगर हम legal entry करके पुर्तगाल में आए हैं तो हम legal हैं और legal बंदों को आठ दस महीने में या बारह महीने में सेफ जो है वो फिंगर्स की डेट भेज देती है, उनको जो एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट भी कुछ ही महीनों में आ जाता है और उनके फिंगर्स वगैरह हो जाते हैं बारह महीनों के बीच बीच में और उन्हें कार्ड मिल जाता है। तो दोस्तों, अब ये मिसकंसेप्शन आपके जहन में अब कौन बना रहा है या खुद ही आपके दिमाग में ये बात आ रही है, तो इसे क्लियर करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अगर तो आपके दिमाग में ये बातें डाली जा रही हैं तो इसे करेक्ट करिए। दोस्तों, legal और illegal बंदे में पहले आपने डिफरेंस समझना है कि कौन legal है और कौन illegal है। दोस्तों, legal entry करवाने का मतलब ये नहीं है कि आप legal हो चुके हैं यहाँ पर। Legal आप तभी होंगे जब आपके हाथ में यहाँ की रेजिडेंसी आएगी। जिन लोगों के पास रेजिडेंसी नहीं आई है वो सभी illegal है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि आपको परमिशन दे दी गई है कि आप काम कर लें, जॉब कर लें, टैक्स पे करें और बाद में अब आपका रिकॉर्ड देख करके आपको रेजिडेंसी दे देंगे, बस। Legal entry करना article 88.2 के अंदर <clears throat> हमारी फाइल लॉक होती है, ये उसकी रिक्वायरमेंट है। आप स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे कि ये रिक्वायरमेंट है कि जिस भी इंसान ने article 88, 89 में, 88.2 में फाइल सबमिट करनी है उसको legal entry शो करनी होगी। यानी कि जब आप पुर्तगाल में आएंगे आपके पास कोई ना कोई वीज़ा होना चाहिए है, चाहे वो शेंगेन वीज़ा ही है। आप आए, आपने होटल के ज़रिए अपनी legal entry करवाई और फिर आपने फाइल सबमिट कर दी। क्योंकि जब आप फाइल सबमिट करते हैं वहाँ पर बाकायदा पूछा जाता है कि आप यूरोप कब आए थे, कौन सी कंट्री पे आए थे और किस वीज़ा पे आए थे आप, राइट। तो दोस्तों, अब legal और illegal में फ़र्क क्या है? तो दोस्तों, illegal बंदा, यहाँ पर illegal से मतलब है कि आपने 88.2 के अंदर बिल्कुल साफ तौर पे लिखा है कि जिन लोगों के पास वीज़ा नहीं है पर वो वर्क कर रहे हैं, उन्हें जॉब कॉन्ट्रैक्ट मिल गया है। तो जिन जिन लोगों की फाइल 88.2 में लॉक होती है या सबमिट होती है वो सभी एक ही कैटेगरी में आते हैं, भले ही आपने legal entry करवाई है, भले ही आपने legal entry नहीं करवाई है। क्योंकि legal entry से मतलब ये है कि जब आप पुर्तगाल आए थे, जब आपने पेपर सबमिट किए थे, तब आपके पास एक वीज़ा था। फॉर एग्जांपल आपके पास टूरिस्ट वीज़ा था किसी फ्रांस, इटली या किसी भी कंट्री का।
आप लीगली पुर्तगाल आए, आपने अपनी legal entry करवाई और जब आपने फाइल सबमिट करी थी तब आपके पास वीज़ा था, पर जैसे ही आपको वर्क कॉन्ट्रैक्ट मिला या जब, जब तक आपको वर्क कॉन्ट्रैक्ट मिला आपका वीज़ा एक्सपायर हो चुका था, तो वो नो वीज़ा में आ जाता है कि इनवैलिड वीज़ा आपके पास हो गया। पर जैसा कि आपने यहाँ के पॉपुलेशन रजिस्टर में खुद को रजिस्टर कर लिया, आपका सोशल सिक्योरिटी नंबर बन गया, टैक्स नंबर बन गया, आपके पास वर्क कॉन्ट्रैक्ट आ गया, आपने काम शुरू कर दिया, तो पुर्तगाल के अंदर आपको रहने की परमिशन मिल जाती है। पर हैं अभी भी आप इलीगल ही, आप लीगल नहीं हुए हैं, क्योंकि आपके पास कोई राइट्स नहीं है जब तक आपके पास रेजिडेंसी नहीं आ जाती है। तो दोस्तों, जिन जिन लोगों की फाइल 88.2 में लॉक हुई है, सबमिट हुई है, और इसी में होती है, सबकी फाइल इसी में होती है, क्योंकि जो लोग भी पुर्तगाल में आते हैं उनके पास लीगल वीज़ा होता ही नहीं है। वो आते हैं, वीज़ा ख़त्म हो जाता है और फिर वो यहाँ पर रहते हैं, दो साल बाद उनको या जितने टाइम बाद भी उनको रेजिडेंसी मिल जाती है। दोस्तों, वीज़ा के साथ रहने वाले जो आर्टिकल्स वो होते हैं, जैसे कि आप अपनी होम कंट्री में हैं, आपको पुर्तगाल की किसी कंपनी ने, स्किल्ड कंपनी ने, जैसे किसी आईटी कंपनी ने स्पॉन्सर करके यहाँ बुला लिया है, तो फिर आपकी फाइल जो है वो 88.2 में लॉक नहीं होती, वो 88.1 में लॉक होती है, क्योंकि आपके पास लीगल स्टे है, कंपनी ने आपको स्पॉन्सर किया हुआ है या आप यहाँ रह रहे हैं बाकायदा, आप लीगल नहीं है, तो वो एक अलग सिनेरियो है। जिन जिन लोगों की फाइलें 88.2 में लॉक होती हैं, भले ही उनके पास legal entry है या legal entry नहीं है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है दोस्तों, वो सभी एक ही कैटेगरी में आते हैं। और जैसे कि सपा ने, ये सेफ ने ये क्लियर कर दिया है कि अब से ऑटोमेटिक स्केड्यूलिंग सिस्टम स्टार्ट हो चुका है। लास्ट ईयर अप्रैल से ये सिस्टम चालू है, जिसके अंदर ये क्लियर कट कहा गया है कि जो सिस्टम में पहले रजिस्टर हुआ था उसकी जो फिंगर्स की डेट है वो पहले आएगी, भले ही आप legal entry आपके पास है चाहे legal entry आपके पास नहीं है। अगर आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, ये रिक्वायरमेंट्स के अंदर उन्होंने साफ-साफ लिखा हुआ है। तो अगर कोई ट्रैवल एजेंट या आपका जानने वाला आपको इस तरह की पिक्चर दिखा रहा है कि भाई तू, तुझे मैं legal entry करवा दूंगा, वीज़ा लेकर के तू आ जाएगा, और बाकी लोग जिनके पास legal entry नहीं होती, जो लीगली यहाँ पर रह रहे हैं, उनको दो दो ढाई ढाई साल लग रहे हैं TRC लेने में, तू तो legal entry वाला बंदा है, तू तो लीगल तौर पे आ रहा है, तुझे तो कार्ड हफ्ते हफ्ते दस दिन में क्या मतलब दस महीने बारह महीने में मिल जाना है, तू उनसे अलग है। तो ये दोस्तों बिल्कुल झूठ है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप भले ही सेफ को ईमेल करके इस चीज़ को वेरीफाई कर लें। सेफ ने अपनी वेबसाइट के ऊपर क्लियर कट्स चीज़ें लिखी हुई हैं, उन्होंने ऐसा कहीं मेंशन नहीं किया हुआ कि भैया अगर तुम legal entry लेकर के 88.2 में फाइल लॉक करवाओगे तो तुम्हारा काम यूं कर देंगे हम, और जिनके पास legal entry नहीं है उन्हें हम लटका के रखेंगे दो ढाई साल।
तो चीज़ों को दोस्तों बारीकी से समझा करिए। आप अपने जहन में कोई भी पिक्चर बनाने से पहले या कोई भी डिसीजन लेने से पहले चीज़ों को वेरीफाई किया करें कि हमसे जो इन्फॉर्मेशन दी जा रही है वो वाकई में सही भी है कि गलत है, या जो हमें इन्फॉर्मेशन दी जा रही है वो अपने फ़ायदे के अकॉर्डिंग हमको चीज़ें सुना रहा है कि हम सुन कर के खुश हो रहे हैं और हम उसकी बात मान लें और बिना सोचे समझे हम पुर्तगाल आ गए हैं और यहाँ पर आकर के हमें पता चला कि हमसे जो बातें कही गई थी वो तो झूठ निकली हैं। तो ये आपको ज़्यादा मेंटली टॉर्चर भी करेंगी, स्ट्रेस में भी चले जाएंगे, आपकी फैमिली भी परेशानी में आ सकती है कि भाई हमें तो बोला गया था कि हम आठ दस महीने में कार्ड लेकर के घर आ जाएंगे और यहाँ तो अभी दो ढाई साल लग रहे हैं। इस वजह से दोस्तों जिस आर्टिकल में आपकी फाइल लॉक हो रही है आप उस आर्टिकल की रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग बात करें, इसके अकॉर्डिंग बात नहीं करनी कि मेरे पास वीज़ा कौन सा है। जिस आर्टिकल में आप आ रहे हैं उस आर्टिकल के अकॉर्डिंग आप लोगों ने देखना है कि भी मुझे जो कार्ड है वो दस बारह महीने में मिलना है कि दो ढाई साल में मिलना है, क्योंकि अभी जो ट्रेंड चल रहा है तो 88.2 के अंदर सभी लोगों को अंदाजन दो से ढाई महीने लग रहे हैं, दो से ढाई साल जो है वो लग रहे हैं। तो ये बात अपने जहन में बिठाइए कि legal और illegal में फ़र्क क्या है। जो भी 88.2 में आता है वो सभी illegal में आते हैं, भले ही उनके पास legal entry है। जैसे ही उनको कार्ड मिल जाता है तो वो यहाँ पर legal हो जाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप लोगों को आज की वीडियो के अंदर कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी कि कैसे आपने जब पुर्तगाल आना है तो इन चीज़ों में फ़र्क करना है। अगर आप लोगों को लग रहा है कि मेरी कोई इन्फॉर्मेशन गलत है, ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिए ताकि मैं उसे करेक्ट करूं। और दोस्तों अगर जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि अगर आप मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप और सॉरी मैसेंजर और Instagram की ऑप्शन आप लोगों के पास अवेलेबल है, आप चाहें मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो के अंदर, तब तक अपना ख्याल रखिए। आप सब लोगों का बार बार हार्दिक तौर से धन्यवाद।